StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, कल देर शाम को भारत के सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए एक चिंता की खबर सामने आई, क्योंकि बताया गया कि यूएस आर्मी के पास जो 400 chinook helicopters हैं उसको ग्राउंडेड कर दिया गया है, क्योंकि वहां पर कुछ इंजन में आग लगने की खबर सामने आई है। अब जाहिर सी बात है, क्योंकि भारत ने भी यूएस से chinook helicopters खरीदा है तो भारत को भी इसको लेकर चिंता होगी। यहां पर आप देख सकते हो US army grounds fleet of Chinook helicopters after engine fires. तो इसको डिटेल से समझेंगे कि अभी खबर सामने क्या आई है और ये जो chinook helicopters है वो इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, 14 सितंबर से UPSC का नया Batch स्टार्ट हो रहा है studyiq पर, जिसके तौर पर आपको पता ही है कि अनेकों फीचर्स दिए जाते हैं, जैसे कि live classes, notes, answer writing practice, आपको एक मेंटरशिप दिया जाएगा। कोई प्रॉब्लम है, कोई दिक्कत है, आप अपने मेंटर से पूछ सकते हैं। Prelims के स्पेसिफिक ध्यान रखते हुए ये सारे फीचर्स भी आपको मिलेंगे at a very affordable rate. Again use the code Ankit live ताकि सिर्फ 19,000 में आपकी जो सीट है वो इस Batch के अंदर ब्लॉक हो सके। इसके अलावा अगर आपको एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना है तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हो क्या रहा है। देखिए, यूएस आर्मी के द्वारा बताया गया कि उनके पास जो chinook ट्रांसपोर्ट helicopters है, जिसको सी एच फोर्टी सेवन बोला जाता है, तो आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान रखना सी एच फोर्टी सेवन ये chinook ट्रांसपोर्ट helicopters है जो कि काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आज के डेट में बैटलफील्ड में, क्योंकि यहां पर सिर्फ फाइटर जेट्स काम नहीं आते हैं। फाइटर जेट्स के अलावा जरूरी है कि जो आप सामान है एक जगह से दूसरे जगह तक पहुंचा पा रहे हो कि नहीं, अपने जो आर्मी के जवान हैं कितना जल्दी आप एक जगह से दूसरे जगह तक पहुंचा पा रहे हो। तो यूएस आर्मी जो है ये chinook helicopter को 1960 से इस्तेमाल कर रही है। सोच के देखिए, 60 साल से भी ऊपर हो चुका है, अभी भी ये helicopter काम आ रहा है। ऑब्वियस सी बात है इसको अपग्रेड किया गया है, लेकिन खबर ये आया है यहां पर कि उसके इंजन में आग लगी है, जिसकी वजह से इसको ग्राउंडेड कर दिया गया है। यहां पर जो यूएस आर्मी की स्पोक्स वुमेन है उनके द्वारा यह खबर बताई गई और बताया गया कि यहां पर जो रूट कॉज है बेसिकली आग लगने का chinook helicopters में, वो है फ्यूल लीक। तो यहां पर जो फ्यूल डाला जाता है helicopter के अंदर उसमें कहीं कुछ लीकेज होगा और उसकी वजह से ये पूरी प्रॉब्लम सामने आई है। और यहां पर जो आर्मी है, यूएस आर्मी है, वो यहां पर जितने भी प्रॉब्लम्स हैं उसको रिजॉल्व करने की कोशिश कर रही है। लेकिन इसके साथ साथ यूएस आर्मी ने यह भी बताया कि इसकी वजह से अभी तक कोई कैजुअलिटी सामने नहीं आई है। जिस इंजन में आग लगा होगा वो ग्राउंडेड होगा ऑलरेडी और उसमें देखने को मिला और ये प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई किया गया कि आखिरकार आग लगा क्यों, और वो प्रॉब्लम में भी हो सकता है कि बाकी के जितने chinook helicopters हैं उसमें भी लग सकती है। हो सकता है कोई chinook helicopter वो उड़ रहा हो, उसके दौरान अगर आग लग जाए तो कितनी बड़ी प्रॉब्लम सामने आ सकती है। इसी को देखते हुए यहां पर इसको रोका गया है। क्वेश्चन यह है कि कितने chinook helicopter, देखो यूएस आर्मी ने अभी एग्जैक्टली फिगर नहीं दिया है कि हम कितने को ग्राउंड कर रहे हैं, बाद में कितने को उड़ाया जाएगा, लेकिन यहां पर जो रिपोर्ट सामने आई है उसमें यही बोला गया है कि अमेरिकन आर्मी के पास लगभग 400 का फ्लीट है chinook helicopter का, और सभी को यहां पर अभी के लिए सर्विसिंग के तौर पर भेजा जा रहा है ताकि उसको ठीक कराया जा सके। तो हमारे लिए अब जानना जरूरी हो गया है कि ये chinook helicopters है क्या। ध्यान रखिएगा, it is a heavy lift utility helicopter. Utility helicopter वो helicopter होते हैं जहां पर आपको एक जगह से दूसरे जगह सामान को पहुंचाना होता है। जैसे कि आपने एक अपाचे के बारे में सुना होगा, वो भी यूएस का helicopter है, लेकिन वो फाइटर helicopter है, बैटल फील्ड में काम आता है, मिसाइल्स वगैरह दागने के लिए काम आता है। लेकिन ये जो chinook helicopter, और इस तरह से आप देख सकते हो डबल इंजन इसके अंदर होता है। तो यहां पर ये जो chinook helicopter है उसमें बेसिकली अगर आप देखोगे ना तो ये इंडियन एयरफोर्स का है, और यहां पर आप देखोगे जो हॉविट्जर है उसका ट्रांसपोर्टेशन किया जा रहा है। तो जो हैवी यहां पर व्हीकल्स होते हैं, हॉविट्जर गन हो गया, या फिर इसके अंदर भी काफी स्पेशियस बताया जाता है। इनफैक्ट मैं आपको अंदर का भी दिखाता हूं, या आप देख सकते हो बड़े-बड़े व्हीकल्स को भी इसके माध्यम से ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है। यहाँ पर जो सीट्स वगैरह हैं वो भी कभी भी लगा सकते हैं, अनफोल्ड कर सकते हैं। तो हर एक चीज में अगर यहां पर एक जगह से दूसरे जगह चीजों को पहुंचाना है तो ये chinook helicopter काफी काम आता है। इसका जो कॉकपिट है वो बताया जाता है कि it is fully integrated digital cockpit management system है, और एडवांस्ड कार्गो हैंडलिंग कैपेसिटीज में ये काफी काम आता है। और जैसा कि मैंने बताया कि छह दशक से ये चल रहा है, और ये जो कंपनी बनाती है, कंपनी भी ध्यान रखिएगा, इट इज बोइंग. बोइंग के द्वारा ये जो chinook helicopter है बनाया जाता है। टू इंजन का एयरक्राफ्ट है, ये भी ध्यान रखना है। और इसके अंदर जो इंजन लगा है वो इंजन बनाया जाता है हनीवेल इंटरनेशनल इनकॉर्पोरेशन के द्वारा। और यहां पर जो प्राइमरी मिशन chinook का अगर हम देखें तो वो यही है, उनके वेबसाइट पर लिखा है कि अगर ट्रूप्स को एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसपोर्ट करना है, आर्टिलरी को एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसपोर्ट करना है, इक्विपमेंट हो गया या फिर फ्यूल हो गया, कोई भी सामान से लेकर सैनिक तक कुछ भी ट्रांसपोर्टेशन करना है तो ये chinook helicopter काफी काम आता है। और ये अभी मैं बता दूं लगभग 22 देशों में इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। जी हाँ, 22 कंट्रीज इसका इस्तेमाल कर रही हैं। अगर हम इंटरनेशनली इसके यूजेज की बात करें तो 60 साल पहले आपको याद होगा 1960s में वियतनाम का वॉर हुआ था, तो उस समय पहली बार यूएस ने इसका इस्तेमाल वियतनाम में किया था। इनफैक्ट इसको जो डिजाइन किया गया है उसकी जो कैपेसिटी है पैसेंजर को ले जाने की, इट इज अराउंड 36। लेकिन वियतनाम वॉर के दौरान बताया जाता है कि लास्ट का जो पूरा फेज चल रहा था 1960s में, तो उस समय एक chinook helicopter में लगभग 147 रेफ्यूजीज को ट्रांसपोर्ट किया गया था। तो आप इसकी कैपेसिटी इसी से समझ सकते हो। और उसके बाद से जो पूरा chinook helicopter है उसको अपग्रेड किया गया, उसकी जो लिफ्ट की कैपेसिटी होती है और जो कॉम्बैट एनवायरनमेंट में वर्क कर सकता है, सब कुछ को इंक्रीज किया गया है। ये बताया जाता है कि वर्ल्ड का फास्टेस्ट मिलिट्री helicopter है जिसकी मैक्सिमम स्पीड 315 किलोमीटर पर आवर आपको देखने को मिलेगी। और भी कई देशों में यूएस ने इसका इस्तेमाल किया है, जैसे अफगानिस्तान वॉर, इराक हो गया, सीरिया हो गया, बहुत से देशों में इसका इस्तेमाल किया गया है। लेकिन आज के डेट में दो ऐसे देश हैं जो कि सबसे बड़ी मात्रा में इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। एक है यूनाइटेड स्टेट्स, ऑब्वियस सी बात है, और दूसरा कंट्री है यूके। दोनों इसका इस्तेमाल करते हैं बड़ी मात्रा में। अगर हम बात करें भारत को लेकर तो देखो यहां पर भारत सरकार ने यूएस के साथ एक प्रकार से 2015 में इसका एग्रीमेंट किया था और एग्रीमेंट ये हुआ था कि 15 chinook helicopter यूएस प्रोवाइड करेगा। कितने रुपए की डील हुई थी? लगभग 8000 करोड़ की डील हुई थी ये। और पहली बार इसकी जो उड़ान है भारत में 2018 में भरी गई थी और जितने भी 15 chinook helicopters हैं वो सभी यहां पर दे दिया गया। लेकिन भारत में इसका इस्तेमाल और भी बड़ी मात्रा में हो रहा है। इनफैक्ट आपको पता होगा कि जो एलएसी पर जो भी कुछ हुआ है चाइना के साथ 2020 से गलवान वैली का इंसिडेंट हुआ, तो प्रॉब्लम क्या है कि भारत के पास जो इक्विपमेंट है वो अगर आप देखोगे तो काफी ज्यादा हैवी हैवी है। जैसे टैंक हो गया वो काफी हैवी है वे, वेट के अगर हम हिसाब से देखें, चाइना के पास वो काफी हल्का है। तो ये दोनों अगर आप देखोगे तो यहां पर हमारे लिए जरूरी हो जाता है कि वो जो वो जो टैंक्स हैं हम उसको यहां तक पहुंचा सके, और उसमें chinook helicopter काफी काम आता है। लद्दाख के ग्लेशियर्स हो गए, सियाचिन के ग्लेशियर्स हो गए, वहां पर इंडियन फोर्सेस को बड़ी मात्रा में मदद करता है। 2019 में पहली बार यूएसए 4 chinook helicopters भारत को सौंपा गया था और 2020 आते आते जितना भी 15 chinook helicopters हैं वो भारत को दे दिया गया था। करेंटली यहां पर मैं आपको बताऊं तो दो फ्लीट इसका इस्तेमाल होता है। एक होता है नॉर्दर्न रीजन में, चंडीगढ़ के तरफ से यहां पर इस्तेमाल किया जाता है लद्दाख और बाकी रीजन्स के लिए, और साथ ही साथ नॉर्थ ईस्ट रीजन के लिए आसाम में इसका इस्तेमाल होता है। तो दो तरीके से डिवाइड किया गया है। तो जैसे ये खबर सामने आती है आप देख सकते हो यहां पर इंडियन एयरफोर्स ने यूएस से यहां पर डिटेल मांगा है, क्योंकि हमारे पास भी ये chinook helicopter है। अगर यूएस के chinook helicopter में कोई प्रॉब्लम है, इंजन में आग लग रही है, तो उसका डर भारत को भी हो सकता है। तो यहां पर भारत इसको लेकर जो है सफाई मांग रहा है यूएस से, लेकिन अभी भारत ने इसको ग्राउंडेड नहीं किया है। जी हाँ, भारत में जिस तरह से ये चल रहा था अभी भी उसको चलाया जा रहा है। इंडियन एयरफोर्स ऑफिशियल्स की तरफ से ये कुछ बयान आया है मीडिया के अंदर, वही मैं आपको बता रहा हूं। तो आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से जो ये खबर सामने आई थी आपको सब कुछ पता चल गया होगा इसके बारे में। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम डिफेंस के बारे में बात कर रहे हैं, एक्सरसाइज इंद्रधनुष ये दो एयरफोर्सेस के बीच में होता है, एक इंडियन एयरफोर्स और आपको बताना है कौन से दूसरे देश के एयरफोर्स के साथ ये एक्सरसाइज किया जाता है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया UPSC की तैयारी आप काफी आसानी से कर सकते हैं by using the code Ankit live. हमारे वेबसाइट और ऐप पर जाइए और जो आपको बैच लेना है वो आप ले सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।